नमस्कार मैं दिगंबर कश्या नियोर्थरपिस्ट आज हम बात करेंगे एक बहुत ही कॉमन डिजीज सियाटिका पेग बैक एक यानि कि कमर दर्द बहुत जादा हो रहा है इसका सबसे बड़ा कारव होता है हमारा लाइफ इस्टैक हमारा पोश्चर हम जिस चेयर पर बैठत है वो चेयर कमफर्टेवल नहीं है आज हम देखते कि लैपटॉप कंपूटर हम ज्यादा यूज कर रहे हैं और हम चेयर पर बैठते वह कमफर्टेवल नहीं है हम गलत कोईश्चर अपनाते जिसके कारण से हमें बैक हो जाता है हमें निरंतर कमर दर्द रहते हैं जब हम ड इनके अंदर आर्ट से दस घंटे तक खड़े रहते हैं या घरों में महीलाई वो जालत तर कारिये खड़े उकर करती है जिसके कारण से बैक की समस्या हो जाती है सीड़ी तेजी से चड़ना उतरना घर में वजन वाला समान हमें उठा लेना बातरूम में या कहीं पर हम सिल आरव आओ नहीं या तो बहुत जादा सॉफ्ट है या वह बहुत जादा हार्ड है या जब टीवी देहते हम लेटकर टीवी देखते गलत पॉइसल्टि नहीं पर लेटे रहते जिसके कारण से हमें बैक ईया स्याट्री का पेण हो जलता है या अ हम जो सून पहनते हैं या म नहीं है जब देखा होगा आपने की महिलाएं या चपले पहनती है उसमें उनकी पहन की क्या पोजिशन होती है जब वह उससे पहन कर चलती है तो उसके कारण से बैके किया की समस्या हो सकती है या एक बहुत बड़ा कारण जो जो पीछे वाली पॉकिट है उसमें पर्स रखते बहुत मोटा पर्स रखते और जब वह बैठते तो उनका पुश्चर गलत हो जाता है या वह ड्राइविंग करते उस समय भी उनको अंगमफर्टेवल रहता है जिसके कार का नहीं परता कि क्या कारण हूं लेकिन यह यह एक लिए जो पॉस्चर के करण से होती है जाय है चाहे आपको बैकेर हुआ हुआ है चाहे आपको शेमिन प्ल्स लंभी नारम है दोनों पैर में दर्द होता है और कजिंत डॉक्ट डॉक्टर के पास चाता है कि आपको श्याट्र का होगिустить आपकी नर्व कंप्रेस हो गया है आपको इस्टेनोसिस हो गया है आपको बल्ज हो गया है अगर आपको बैकक की कोई भी समस्या चाहे आपको सिलिप डिस्क हो गई है चाहे आपको स्याटिका हो गई है या आपको मस्कूलर पेन है तो आज मैं कुछ छोटा सा पर आपके समस्या हमेशा लिए ठीक हो जाने वाली है तो आएए देखते कैसे करें हम बैके का ट्रीट्मेंट अई कि बैक केक नर्व कंप्रेशन इस्टेलों से स्याटी का पेट लिए बहुत इफ्यक्टिव ट्रीटमेंट यह पर हमें यह रखना है सपोर्ट के लिए और पल्ले से रव करना है घिसाई करनी है बैक की अच्छे से कि दौनों प्यार को मिलाओ एड़ी उठाओ कि बटक्स पे अपने पैर से अंदर की और दवाप देना है प्रेशर देना है इस प्रकार से पैर की नीचे फिर में तक्या लगाने प्रेशर देने पास पास पॉइंट बनाना है अब श्यूंद का पेंट की बार एक पैर में होता है और कई बार कुछ लोगों को दोनों प्यारों में होता है सब्सक्राइब कर से अंदर में आती है हमा में अपने उठे से बिल्कुल सेंटर में परेशर देते जाने बिल्कुल पास-पास ऐसा तीन से चार बार कर सकते हैं पास-पास पॉइंट बनाने इस परकार से हमें रब करने बहुत जवर्दर्स टीटमेंट बैक के सियार्टी का पेंग लिए जवर्दर्स टीटमेंट आप ट्राई करें और इसके रिजल्ट्स देखें दोस्तों अभी आपने इस वीडियों के माध्यम से जाना क्या कारण होते हैं जिसके कारण से हमें बैकिंग की समस्या होती हैं आपकी बैकिंग की समस्या हमेसे लिए ठीक हो जाने वाली है दोस्तों उम्हेद करता हूं यह वीडियों में बहुत इन्फोर्मेटिव और आपकी समस्या हमेसे आगे ठीक हो सकते हैं दोस्तों आप अगर हमारी वीडियो को पहले देख रहे हमारें सब्सक्राइब जरू कर बूले और बेल बटन जरूरी दबाले जिससे की जो भी वीडियो फीचर में बनाए उसका नॉटिफिकेशन टैम टैम आपको मिलता रही है